सौ साल पहले मुझे तुम से प्यार था आज भी है और कल भी रहेगा इंडियन सिनिमा को सौ साल पूरे हो चुके हैं और मिनिस्टरी ओफ इन्फरमेशन और ब्राड कास्टिंग इसे सेलिब्रेट कर रहा है सिरिफोर्ट ओडिटोरियम में विमन एंपावर्मेंट को लेकर बहुत सारी मुवीज बनी हैं और वाके में ये मानना पड़ेगा कि फिल्म्स ने विमन को बहुत जादा एंपावर्मेंट किया है और ऐसी ही एक पावरफुल शक्षित हमारे साथ है जो कि है पांकचा ठाकुर, CEO of Central Board of Film Certification आईए उनसे बात करते हैं माम जहां बात आती है विमन एंपावर्मेंट की I think one of the best example is you how people take care of this thing कि emotions भी hurt ना हो but हम जो दिखाना चाहते हैं वो भी दिखा दे कुछ ऐसे scenes होते हैं आप नहीं दिखा सकते तो वहाँ पे sensor board किस तरहां से decision लेता है मुझे लगता है कि अगर उस तरीके से एक sensitive way में और right emotion evoke करने के लिए बनाई जाए film तो उसमें CBFC को कोई भी problem नहीं है किसी भी किसी जो देखने वाले audience उनको भी problem नहीं होती है हमारी कोशिश यह होती है एक तो intention of the filmmaker जो बहुत clear हो जाता है कि camera के जो angles होते है camera कहां जा रहा है उससे पता चलता है कि filmmaker कोई कोई बात कहना चाह रहा है या mere titillation के लिए यूज कर रहा है तो हम वो देखते हैं दूसरी बात है कि कई बारी हम unnecessary जैसे अगर आप पे establish करना चाहते हैं कि physical जैसे एक औरत को मारा जा रहा है जैसे घर के साससूर मिलके ही एक घर में एक बहु को मार रहे हैं तो ठीक है अबर इट शूड नॉट भी कि छे साथ मिनिट तक वो तरह तरीके से उसको मार रहे हैं तो वी डू ऐसा भी नहीं कि हम एकदम कार देते हैं बट वी डू आस्ट फिल्मेकर कि आप क्या कहना चाहते हैं कि अगर इसको आप दो मिनिट में कह सकते हैं तो प्लीज इसको करें और कई बारे ऐसा होता है कि वो खुदी बोलते हैं कि यस अगरी में भी हम इसको यह कर देंगे तो एक पॉइंट के बाद जब वो एक कहानी का हिस्ता नहीं रहके एक मियर एक तरह का किसी और परपस के लिए हो जाता है तो हम ज़रूर उसके बारे में क्वेशन करते हैं फिल्मेकर को इस इस वाट आइल से सोशल मीडिया के अगर बात की जाए तो क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ कि जैसा अभी हमने हरी हरन सर से बात की थी तो उनने कहा कि सोशल मीडिया पर पहले ही मुवी प्रमोट होने लग जाती है तो क्या कभी ऐसा हुआ कि सैंसर बोर्ट जब तक डिसीजन लेता तो सोशल मीडिया के थूँ एक मेसेज आया कि शायद ये चीज या ये पार्ट या इस तरह के कोई गलती हो सकती है इस मुवे में ऐसा कभी आपके साथ हुआ ऐसा हो जाता है एक फिल्म थी उसका नाम पहले तो वूमन इन ब्रामिनिस्म था बाद में उन लोगों ने उसको चेंज कर दिया तो उन्होंने यूट्यूब पे उसका कुछ प्रोमोड डाला था तो हमें उसकी पहले फिल्म आने के पहले शिकायत आने शिरू हो गई कि उसमें एक पर्टिकलर कम्यूनिटी को बाद लाइट में दिखाया गया है और डेलिबरेट बे में दिखाया गया है तो हमें कई बारे ऐसा होता है कि कोई चीज यूट्यूब पे डाली जाती है और फिर लोग देखते हैं और वहां से हमाई पर शिकायते आने लगती है कि आप प्लीज कैफुल रहे हैं यह समय ऐसा हो रहा है बट कई बार यह होता है कि कुछ लोग खुदी शुरू कर देते हैं तो यह थी हमारे साथ पंकजा ठाकुर जुनका कहना है कि कभी कबार सोशल मीडिया इतना हेलफफुल प्रूफ होता है कि कुछ बहुत बड़ी बड़ी गल्तिया होने से पहले ही वो हमें उनसे बचा लेते हैं